Hello friends, very good evening. I believe आप सब अच्छे होंगे। एंड uh, आज का ट्रेड कैसा गया गाइस? मैं अगर आप पूछूँ आप लोग से एवरेज ऑफ ट्रेड आज का कैसा गया? ओके ओके, लॉस या फिर नो लॉस? मैं प्रॉफिट के इसलिए नहीं पूछ रहा हूँ क्योंकि मार्केट आज साइडवेज है, ठीक है। जिन्होंने प्रॉफिट बनाया उनके लिए तो बहुत अच्छा। मार्केट आज साइडवेज है, पी अपील मैंने मॉर्निंग में कर दी थी, ठीक है। और हम लोग जैसे कल ये लेवल्स, ये सारे जो लेवल्स है वन टू थ्री एंड फोर, ये, ये बस ऊपर में जो एक ये लेवल्स मैंने इसलिए दिया हुआ है, मैं आपको दिखा दूँ कि ये पीक है, ये एकदम टॉप का लेवल्स है, ठीक है, इस वजह से। चलिए अभी हम बात करते हैं गाइस आज के सेशन banknifty के। banknifty जो हमारा आज ओपन हुआ था, अगर आप देखेंगे banknifty ओपन होने का आज पाँच, ठीक है, पाँच तारीख है आज, और banknifty हमारा ये ओपन हुआ, ठीक है। देखेंगे banknifty ये ओपन हुआ, banknifty यहाँ से ओपन हुआ, गैप डाउन ओपन हुआ, उसके बाद ये क्या ऊपर के ऊपर पुश हो रहा था, मूव कर रहा था। फिर यहाँ पर रेड कैंडल बना, रेड कैंडल बना, रेड कैंडल बनने के बाद ये आप देखेंगे साइडवेज है, ये फिफ्टीन मिनट का टाइम फ्रेम है, आ, इसमें उतना आपको नहीं पता चला, अगर फाइव मिनट्स का टाइम फ्रेम रखेंगे तो ज़्यादा पता चलेगा। सो ये साइडवेज रहा, ठीक है। अब साइडवेज में हम लोग ने स्कैल्पिंग की है। साइडवेज में आप क्या कर सकते हैं, अगर आप ऑप्शन बायर्स हैं, अगर ऑप्शन बाई करते हैं तो आप स्कैल्पिंग कर सकते हैं साइडवेज में ज़्यादा से ज़्यादा। बट ऑप्शन सेलर है तो आप दबा के उसे पैसा आता है साइडवेज में, ठीक है। नो मोमेंटम में ऑप्शन सेलर में पैसा ज़्यादा है, ओके। चलिए ये सब बात की बात है, मैं दूसरे सेशन बताऊंगा आपको। ये कल का वीडियो एनालिसिस हम लोग स्टार्ट करते हैं, ओके। सो मार्केट ये जो डाउनफॉल किया, ये पीक से यहाँ पर प्रॉफिट बुकिंग होने के बाद यहाँ फॉल हुआ है, ठीक है। फॉल होने के बाद आज मैं बोला था कि कल एक बिग गैप डाउन होगा। गैप डाउन होने के बाद ओपन हुआ, यहाँ से मार्केट एक ऊपर की ओर खींचा है, बट मार्केट यहाँ सस्टेन किया है और यहाँ से साइडवेज हो गया, कंसोलिडेट किया। कंसोलिडेट करने के बाद अगर आप देखेंगे, मैं आपको ठीक है। सो यहाँ एक मोमेंटम, ये बिग बिग मोमेंटम आप देख रहे हैं, ये मैंने आपको निफ्टी में बताऊंगा, निफ्टी फिफ्टी में बताऊंगा ये मोमेंटम क्या ब्रेक हुआ है तो आए। डेफिनेटली ये ब्रेक जो है, ये, ये ब्रेक हुआ है तो एक मोमेंटम आया है, ठीक है। आपको निफ्टी फिफ्टी में अच्छा पता चलेगा क्योंकि वहाँ उतना ज़्यादा फेक, फेक ब्रेकआउट और फेक कैंडल्स नहीं बनते हैं, वहाँ बहुत सिंपलिटी रहता है, वहाँ पर आपको ज़्यादा पता चलेगा, ठीक है। मैं वीडियो को ज़्यादा लंबा नहीं लेता हूँ, सिंपल है, साइडवेज आज का मार्केट है, ये मैं आपको बता ही दिया हूँ। चलिए हम लोग ये प्रिडिक्ट करते हैं, ठीक है, ये प्रिडिक्शन करते हैं कि प्रिडिक्शन that means अनुभव, ठीक है। हम लोग एक अनुभव लगाते हैं कि कल का मार्केट कैसे ओपन होगा, गैप अप ओपन होगा या गैप डाउन होगा। टू बी ऑनेस्ट मार्केट का सारा डाटा नेगेटिव शो कर रहा है, ठीक है। And first of all I just wanted to tell you guys I am not SEBI registered, okay. So ये मेरा प्रिडिक्शन है, जस्ट मेरा एक्सपीरियंस आपसे शेयर करता हूँ। सो एक्सपीरियंस के मुताबिक मार्केट नहीं चल रहा, मार्केट के मुताबिक मेरा एक्सपीरियंस गेन हुआ एंड मैं आपको शेयर कर रहा हूँ फर्स्ट ऑफ ऑल, ओके। ये बात आपको समझ में आनी चाहिए, ठीक है। मार्केट का जो बिहेवियर है वो नेगेटिव की है, बट <clears throat> चलिए अगर मैं मानता हूँ कि मार्केट कल यहाँ ओपन हुआ, चलिए मार्केट यहाँ, मार्केट ये ओपन होगा, ठीक है। मार्केट यहाँ कहीं साइडवेज ओपन हो गया, अगर यहाँ ओपन हो गया तो ये कंसंट्रेट करेगा, आपको कुछ वेट करना है, यहाँ पर उसका रेसिस्टेंस है, ठीक है। यहाँ से अगर शार्प सेलिंग आएगा तो फिर हम लोग यहाँ पर एक एंट्री बनाएंगे, ठीक है। और यहाँ पर सेलिंग आएगा तो डायरेक्ट उसका आप देख सकते हैं टारगेट ये होगा, ठीक है, उसका टारगेट ये होगा, ये वाला टारगेट होगा यहाँ पर। फिर इसके बाद भी टारगेट नीचे की ओर और भी है, ठीक है। अगर आप देखेंगे तो नीचे और भी आपको टारगेट दिखेगा, फिर ये आपको टारगेट दिखेगा, यहाँ पर भी टारगेट है, ओके। और मैं आपको बता दूं जो मार्केट में एक 46,000 का जो वेव्स है ना, 46,000, 46,000 banknifty, वो यहीं पर आसपास देखिए आप forty, forty five thousand eight hundred, nine hundred के आसपास क्लोजिंग दिया है। अगर मार्केट 46,000 यहाँ पर ओपन होता है और एक हम लोग थोड़ा सा वेट करेंगे सेकेंड हाफ के लिए, क्योंकि फर्स्ट हाफ में काफ़ी वोलेटाइल रहता है मार्केट और साइडवेज भी रहता है, तो मार्केट ठीक से डायरेक्शन अपना दे शो नहीं कर पाता है। अगर मार्केट सेकेंड टाइम अगर मार्केट एक अप मूव दिया तो हम लोग डेफिनेटली मार्केट को रिस्पेक्ट करके हम लोग अप मूव की ओर चलेंगे। बट ज़्यादातर उम्मीद ये है, मेरा प्रेडिक्शन ये है कि मार्केट एक साइडवेज या गैप डाउन ओपन करेगा और मार्केट इस टारगेट को टच करना चाहेगा forty six, forty five thousand Forty five thousand two fifty का। ओके सो आप ये देखिएगा एग्रेसिव ट्रेड मत करिएगा in the morning first half में। ओके ये banknifty का था। Now coming to the point, ये आपको निफ्टी फिफ्टी है। निफ्टी फिफ्टी का मैं गाइज आपको पूरा क्लियर आपको समझ में आता होगा क्या चल रहा है चार्ट में। ओके चलिए मैं आपको दिखा दूँ, ये फिफ्टी मिनट का टाइम फ्रेम मैं ओपन किया हूँ। अगर आपको इसको सिंपल समझना है तो कुछ नहीं है, यहाँ पर रेसिस्टेंस है, यहाँ पर सपोर्ट है। देखिए आज जो मार्केट जो मूव कर रहा था, मार्केट ओपन होने के बाद मार्केट एक ऐसे मूव किया इस रेंज में, और ऑनेस्टली बता रहा हूँ इस रेंज में पैसा कमाने वाले कमाए हैं। अगर आपको कुछ लग रहा है कि नहीं उसमें नहीं कमा सकते हैं, you can come to my Telegram channel and you have you can see, ठीक है। uh, मैंने उसमें कुछ अपना एक्सपीरियंस शेयर किया था and we got it right, good trade, ठीक है। इसी साइडवेज मार्केट में, क्योंकि मार्केट में कॉन्सेंट्रेट कर रहा है। ये फिफ्टीन मिनट का इसलिए आपको एक छोटा लग रहा, अगर मैं इसको फाइव मिनट्स कर लूँ तो फिर ये बड़ा है, ठीक है। ये देखिए बड़ा, और ये मूव, मूव क्या है, चलिए फिफ्टीन मिनट में लाते हैं, आपको समझ में आएगा। ये मूव एक अच्छा मूव था, ठीक है। और ये मूव क्यों आया, क्योंकि ये मूव देखिए, ये जो रेंज था, ये दोनों रेंज को इसको ब्रेक किया। मार्केट नेगेटिव था, मैंने अपने टेलीग्राम में भी शेयर किया, मार्केट के डाटा के साथ मार्केट फुल नेगेटिव है। सो ये मार्केट इसको ब्रेक किया तो एक बिग कैंडल बनाया और काफ़ी बड़ा कैंडल बनाया है, ठीक है। और ये एक लाइन आ रहा है, अगर मैं आपको ये शो करूँगा ये लाइन कैसा है, तो वन डे के टाइम फ्रेम में आप देख सकते हैं मार्केट ऐसे मूव कर रहा है, मार्केट ऐसे मूव कर रहा है, ठीक है। बट मार्केट क्लोजिंग इसके अंदर ही रखा है, आप इस बात को समझिएगा। और मार्केट का जो क्लोजिंग इसके अंदर है, और मार्केट यहाँ सेलिंग का मोमेंटम ज़्यादा शो कर रहा है। देखिए कल का जो मोमेंटम शो किया था सेलिंग का ज़्यादा किया था, यहाँ साइडवेज होके भी सेलिंग का एक अच्छा फुल कैंडल जैसे बना चुका है। ओके चलिए हम लोग फिफ्टीन मिनट के फिर अगेन आते हैं मार्केट। सॉरी गाइस, मैं आपको बता दूं कि मैं बहुत स्लोली स्लोली आपसे मैं बात करना चाह रहा हूँ, रूबरू हो रहा हूँ, जस्ट बिकॉज कि आप समझें बात को, ठीक है। हाँ, आप मेरे वीडियोस को डेफिनेटली स्पीड करके आप देख लें, ठीक है। हाँ, one two point two five के उसमें आप देख लें, स्पीड में देख लें, कोई प्रॉब्लम नहीं है, बट आपको समझ में आने चाहिए। मैं अगर फास्ट फास्ट बोल दूं और आपको बिल्कुल समझ में नहीं आया तो फिर ये दिक्कत वाली बात है।
ठीक है, ओके। अभी हम लोग प्रेडिक्शन ये रहेगा इसमें भी कि डेफिनेटली इसमें भी मार्केट एक गैप डाउन ओपन होगा। गैप डाउन ओपन होने के बाद मार्केट देखिए, ये जो ये गैप फिल था ना, सॉरी ये गैप था, इसको फिल किया है मार्केट। मैं कल आपको ये बात अपने वीडियो एनालिसिस में बता चुका था कि मार्केट गैप को फिल करता है, ठीक है। आपको भी ये बात समझनी होगी, मार्केट गैप को फिल करता है, आज नहीं करेगा कल करेगा। 95% मार्केट गैप को फिल करेगा, ये आप बात को मान लीजिए। सो एक्यूरेसी 95%, ठीक है। यहाँ तक आपको बात समझ में आई? Okay, so market just wait, अगर आप देखेंगे या <clears throat> गाइस ये जो लाइन है आपको वन डे के टाइम फ्रेम में मैंने शो किया था, मार्केट इसके अंदर है, मैंने आपको शो किया था, ओके। बट मार्केट का जो मोमेंटम है वो बेरिश है। सो मार्केट कल अगर यहाँ ओपन होता है, ठीक है, यहाँ पर साइडवेज ओपन होता है, सॉरी यहाँ पर ओपन होता है, सो डेफिनेटली ये कंसंट्रेट करने के बाद यहाँ पर एक अपना टारगेट टच करेगा। ओके, मैं ये नहीं बोल रहा हूँ कि कल कर देगा, बट डेफिनेटली बहुत जल्दी करेगा अगर मार्केट कंसंट्रेट करने के बाद एक अच्छा मूव देता है तो, ठीक है। मार्केट अगर गैप अप ओपन होता है, ठीक है, मार्केट अगर गैप अप ओपन होता है तो आप थोड़ा सा वेट करें। वेट करने से क्या होगा कि आपको समझ में आएगा कि मार्केट इसको ब्रेक करेगा या अप मूव देगा, ठीक है। यहाँ पर आप जहाँ भी देखेंगे मार्केट यहाँ से फॉल हुआ, मार्केट यहाँ से फॉल हुआ, यहाँ से मार्केट इस लाइन से फिर से फॉल हुआ, तो आपको ये समझ में आना चाहिए मार्केट बेरिश मोमेंटम है, मार्केट का मोमेंटम बेरिश है। सो आप इस बात को समझिए, ठीक है। banknifty यहाँ, सॉरी निफ्टी फिफ्टी यहाँ ख़त्म हुआ, ठीक है। मैं ज़्यादा नहीं आपको वीडियो ले बड़ा कर रहा हूँ गाइस, मैं छोटा सा आपको अपना एनालिसिस शो कर रहा हूँ, ठीक है। ये फिन निफ्टी इसलिए शो कर रहा हूँ कि फिन निफ्टी के काफ़ी लोग एक्सपायरी में बहुत खुश होते हैं, फिन निफ्टी के एक अच्छा दिन होता है, ठीक है, ट्यूसडे का दिन, और काफ़ी लोग इसमें ट्रेड करना पसंद करते हैं, ठीक है। इसका भी सेम मैं बोलूँ तो ज़्यादा बात नहीं करूँगा इसमें भी, मैं यही बोलूँगा कि इसका मोमेंटम जो है वो बेरिश है। एंड, uh, अगर आप देखेंगे तो मार्केट यहाँ पर भी, uh, मार्केट यहाँ पर भी सपोर्ट में आके यहाँ ठहर गया है। मार्केट साइडवेज होने के बाद मार्केट एक डाउनफॉल दिया और यहाँ पर सपोर्ट में अपना आ गया है। ओके, मार्केट अगर मार्केट यहाँ ओपन होता है तो थोड़ा सा हम वेट करेंगे, कंसंट्रेट करेंगे वन टू आवर्स या फिर सेकंड टाइम मोस्टली मार्केट अगर अपना फॉल देता है तो एक टारगेट ये हम ले सकते हैं। ओके, अगर मार्केट गैप अप ओपन होता है फिन निफ्टी में, यहाँ पर अगर आपको गैप अप दिखता है तो प्लीज़ अग्रेसिव ट्रेड नहीं करिएगा फिन निफ्टी में, क्योंकि जो मोमेंटम है वो बेरिश की तरफ है, तो ये फेक ब्रेकआउट माना जा सकता है। मैं फिन निफ्टी में बस इतना ही बात करना चाहता हूँ गाइस, क्योंकि मोस्टली मोमेंटम सेम होते हैं। सो मैं banknifty कवर कर लिए, निफ्टी कवर कर लिए। अगर आपको किसी भी चीज़ के वीडियोस चाहिए so you can comment me on this video. आप कमेंट करिए कि आपको क्या वीडियो चाहिए, सो मैं उसका नाम लेके मैं डेफिनेटली एक वीडियो बनाऊंगा, और ये सबके लिए वीडियो होगा, बट मैं उसका नाम लेके वीडियो बनाऊंगा जो भी कमेंट करेगा। सो इट्स गुड, आप अच्छा होगा कि आपकी वजह से काफ़ी लोग भी सीख पाएंगे। Okay, thank you guys, take care, will see you tomorrow, bye bye, take care.